DNS server को समझने के लिए हम यहाँ पे दो मशीन लैब बना रहे हैं। एक हमारे पास डीसी है और एक AD, एडीसी बना दे रहे हैं। ऑलरेडी आप लोगों को बताया गया है कि क्या होता है एडीसी और डीसी। तो मैं सिंपल यहाँ पे दो मशीन, थोड़ा सा मुझे थोड़ा और डेटा मिल जाएगा, है ना, बस इस वजह से मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। और जो मेरा डीसी है ये बना हुआ है सीखो live dot com. Okay, enter. देखो ऑल डोमेन इन्वायरमेंट में हमारा वॉलपेपर डिप्लॉय हुआ था ना, तो हमारी मशीन पर भी हो गया, क्लाइंट साइड भी हो गया, हर जगह चलेगा यही। तो हमारे server का जो आईपी है देख लेते हैं, टेन जीरो जीरो हंड्रेड है ना, हाँ टेन जीरो जीरो हंड्रेड है। इधर हमारा टेन जीरो जीरो थर्टी है, तो I think मुझे कॉन्फ़िगर करने की ज़रूरत नहीं है, बट इसका DNS server हमें कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। तो DNS server हमारा हंड्रेड कर देता हूँ मैं। ओके, दोनों मशीनें एक दूसरे को पिंग कर रही हैं। हाँ, और ये भी पिंग कर रहा होगा। ऐसा कुछ है तो हम लोग फायरवॉल को एक बार या तो रूल क्रिएट कर दें या तो फिर यहाँ से ऑफ कर दें। आ गया रिप्लाई?
सर पर ये
हाँ जी,
सर ये कॉर्पोरेट में तो ऐसा मतलब फायरवॉल बंद करके वापस चालू करेगा तो वो, वो चालू रहेगा।
बंद नहीं किया जाता है फायरवॉल, वहां पे वर्क करेगा, ऑन भी रहेगा और रूल भी क्रिएट रहता है।
हाँ।
ठीक है, सब अपने राउटर और उससे कनेक्टेड होते हैं ना सारी चीजें। तो ठीक है, अभी हमारा मशीन रेडी हो गया है।
हम्म।
इसका हंड्रेड है, इसका थर्टी आईपी। ओके, इस मशीन का नाम है ए डी सी जीरो वन, इस मशीन का नाम है डी सी जीरो वन। जब भी हम dns का सेटअप करते हैं तो सबसे पहला स्टेप हमारा होता है कि dns आईपी का कॉन्फ़िगरेशन जरूरी है, क्योंकि अगर वो नहीं होगा तो आपका server प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करेगा। तो प्रॉपर्टी में आ जाते हैं और dns दोनों तरफ ओके कर देते हैं। हंड्रेड इधर भी है, ठीक है, और आई पी वी सिक्स इधर डिसेबल है, ठीक है। और अगर हम लोग dns को क्वेरी करना चाहते हैं तो कमांड होता है एनएस लुकअप, और जो भी dns डिटेल्स है वो हमें यहाँ पे मिल जाएगा। Ten dot zero dot zero dot hundred, ये हमारा आईपी टू नेम मैं फाइंड कर रहा हूँ, तो कुछ मिलता है हमें? नहीं मिला। बट अगर हम लोग यहाँ पे सीखो लाइव डॉट कॉम टाइप करते हैं तो हमें मिलेगा डेटा, मिल गया, आईपी मिल गया। यानी कि नेम टू आईपी जो काम करता है वो फॉरवर्ड लुकअप जोन होता है। ओके, मैं थोड़ा सा थियरी लेकर चलता हूँ। नेम server जो होता है refer to the server component of the domain name system, one of the two principal name space of the internet. Okay, दो तरीके का यहाँ पे हमारा नेम स्पेस और सॉरी server क्रिएट होता है, एक फॉरवर्ड के लिए और रिवर्स के लिए। जो फॉरवर्ड लुकअप जोन होता है ना, जब भी आप एक डीसी क्रिएट करते हो और उसके साथ dns इंटीग्रेट होता है, इंस्टॉल होता है, तो ऑटोमेटिक आपका एडीसी सॉरी डीसी के साथ dns आपका इंस्टॉल होता है और वहां पे फॉरवर्ड लुकअप जोन क्रिएट हो जाता है। मैं यहाँ पे dns को ओपन करके दिखाता हूँ, आप देखो फॉरवर्ड लुकअप जोन ऑलरेडी हमारा बना हुआ है और रिवर्स लुकअप जोन हमारा यहाँ पे सॉरी रिवर्स लुकअप जोन बिल्कुल ब्लैंक होता है। फॉरवर्ड लुकअप जोन का काम होता है नेम टू आईपी फाइंड करना। तो मैंने यहाँ पे जब टाइप किया एनएस लुकअप स्पेस सीखो लाइव डॉट कॉम, तो जोन कॉन्फ़िगर होने की वजह से हमें यहाँ पे इसका आईपी क्वेरी कर रहा है या मिल रहा है। ओके, बट जब भी मैं यहाँ पे क्वेरी कर रहा हूँ अपने dns के बारे में बताओ कि इस पर कौन सा dns चल रहा है, सॉरी हंड्रेड हो गया, सॉरी थाउजेंड हो गया, हंड्रेड चाहिए, तो यहाँ पे कोई क्वेरी नहीं मिली है, जस्ट बिकॉज ऑफ कि हमारा default reverse lookup zone configure नहीं होता है। तो दो जोन होते हैं हमारे dns के अंदर, एक फॉरवर्ड जोन और एक रिवर्स जोन। फॉरवर्ड का काम होता है नेम टू आईपी और रिवर्स का काम होता है आईपी टू नेम। अगर मैं गूगल की क्वेरी करता हूँ यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल मैं अपने विंडोज मशीन पर आता हूँ और यहाँ से PowerShell ओपन कर लूँ।
ये, और ये मैं अपनी मेन मशीन पर हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ सॉरी एन एस लुकअप स्पेस और गूगल डॉट कॉम। तो एंटर करने के बाद हमें कुछ डेटा मिलना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप अपने सिस्टम पर करेंगे तो डेटा मिलेगा, ओके। यहाँ पर भी अभी सेट करना पड़ेगा क्योंकि हमारा dns और ये सब सेट नहीं है। लोकल dns क्या होता है, लोकल dns हमें गूगल का देना पड़ेगा, sorry public DNS. Public DNS हर एक server का अवेलेबल होता है, गूगल कर सकते हैं। गूगल का eight dot eight dot eight dot eight होता है, हम सबको पता है। तो ये चीज हो गया। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, N S lookup space enter करेंगे, इस टूल के अंदर आ जाएंगे और यहाँ पे सेट सॉरी server लिखेंगे eight dot eight dot eight dot wait server eight dot eight dot ये and default DNS, default server DNS dot Google है ना, ये यहाँ पे हिंट कर रहा है, ठीक है। Set DNS name server W W W dot Google dot com enter. तो ये बहुत सारी क्वेरी हमें लेकर आकर देगा, देख रहे हो आप। तो ये कह रहा है कि कुछ आईडी नंबर फोर, इसका नेम server कुछ है, क्लास ए टाइप यहाँ पे दे रहा है W W dot Google dot com, और यहाँ पे टाइम टू लीव यानी कि मैसेज कितने देर में रिस्पॉन्स कर रहा है, इंटरनेट पर इसने एक एड्रेस भी ढूंढा है ये वाला। तो अगर मैं ये वाला आईपी अपने गूगल ब्राउजर पर एक्सेस करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे पेस्ट करूं, एंटर करूं, तो मुझे क्या मिलेगा, गूगल मिलेगा। तो मतलब यहाँ पे क्वेरी काम कर रहा है। DNS server अगर वहां पे होता नहीं तो हम नेम से नहीं सर्च कर पाते। फॉर एग्जांपल आप अपने मोबाइल में एक नाम सेव करो और उसका कॉन्टेक्ट नंबर सेव मत करो, जब आप डायल करोगे तो क्या उस यूजर तक पिंग कर पाओगे आप? नहीं ना। तो जो भी server होता है वो आईपी पर चलता है, तो हर एक server का आईपी याद रखना पॉसिबल नहीं है। इस वजह से हमें यहाँ पे dns ऑप्शन मिलता है और dns हमें सारे रिकॉर्ड को मेंटेन करके सारी क्वेरी को सॉल्व कराने में हेल्प करता है। ओके, अगर आप one four two dot two five zero dot seven seven dot two two eight देखो, this is the Google domain IP, यहाँ पे ये दिखा रहा है। ओके, बट ये सारे रिकॉर्ड हम लोग कैसे मेंटेन करेंगे अपने server पर, ये सब चीजें देखना पड़ेगा। हमारे पर तो name to IP, IP to name भी नहीं फाइंड कर रहा है। एक चीज और आप कर सकते हो, अपने इसी server पर टाइप करो हु इज. ये जो ऑप्शन है ये किसी भी डोमेन का क्वेरी यानी DNS क्या चल रहा है क्या नहीं है, वो सब यहाँ पे ये बताता है। जैसे अगर मैं इसके बारे में चेक करूं तो ये बता देगा this is the CIDR value, इसी पर आपका डिटेल था और इसके बारे में ये बता रहा है कि ऑर्गेनाइजेशन कौन है, server अपडेट कब हुआ था, एक्सपायर कब हुआ, रजिस्टर कब हुआ था, सब यहाँ पे दिखा रहा है। ओके, तो ये आप पता कर सकते हैं। बट अगर हम लोग अपने server पर DNS setup करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? DNS server resolve IP domain name and name to IP, यानी कि डोमेन नेम को आईपी से और आईपी को डोमेन नेम से रिजॉल्व करता है। पोर्ट नंबर जो सोर्स का होता है वो हमेशा 53 होता है, यानी सर जिस server पे ये चल रहा होगा उसका 53 नंबर पोर्ट होगा। जो क्लाइंट रिक्वेस्ट डालता है उसका आईपी ऑटोमेटिक चेंज होता रहता है, sorry not IP, port number, random port number से वो एक्सेस करता है। ओके, अगर आप वायरशार्क मॉनिटर कर रहे होंगे या मॉनिटरिंग टूल से देखेंगे तो सोर्स यानी कि server का पोर्ट नंबर 53 दिखाएगा और जो हमारा क्लाइंट है जो एक्सेस कर रहा है उसका 53 दिखाएगा। तो सॉरी, रैंडम पोर्ट कोई भी दिखा सकता है। ओके, ये सारी चीजें होती हैं। इसके लिए भी मैं एक छोटा सा लैब दिखा सकता हूँ, बट पहले अपने server को सेट करते हैं। DNS है फॉरवर्ड लुकअप जोन है, रिवर्स लुकअप जोन। FQDN सीखो लाइव डॉट कॉम का जो होता है या कोई भी जो FQDN आप प्लान करते हो मैक्सिमम 255 कैरेक्टर तक लेकर जा सकते हो। तो अगर कोई server चल रहा है जिसका जो लेंथ है वो मान लिया 50 कैरेक्टर का है, कोई ऐसा डोमेन प्लान करना पड़ गया जो कि 20 कैरेक्टर का है, so it is sorry is it easy to remember? क्या वो याद करना सही है, मतलब आसान है? नहीं ना, 20 कैरेक्टर को कि W W W dot X Y Z Google dot com ऐसे कुछ करके, तो ये सारी चीजें नॉट पॉसिबल. तो इसको इजी करने के लिए या डोमेन नेम को इजी करने के लिए, इन सब चीजों के लिए हम लोग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एलियास ऐड करते हैं अपने कंप्यूटर पे। ओके, उस नेम को इजी रखने के लिए, ताकि हम उस server तक इजीली रीच कर पाए। अभी ये भी मैं आपको एलियास कैसे ऐड होता है वो भी दिखाऊंगा। जो भी DNS रजिस्ट्रेशन होता है वो I can manage manage करता है, और I can के बारे में आप गूगल करके डिटेल्स ले सकते हो। ऑर्गेनाइजेशन है यूएसए बेस्ड, और यहाँ पे हम लोग I can organisation का अगर डेटा चेक करना चाहें तो गूगल पे जा सकते हैं, I can dot O R G organisation का वेबसाइट है। हुइज पर मैंने क्वेरी करके आप, आपको दिखा दिया ये। अगर आप अपने कंप्यूटर सिस्टम से गूगल को पिंग करते हो w w dot google dot com, जब यूजर एक्सेस करता है तो ये यूजर अपनी इंफॉर्मेशन कहाँ तक सेंड कर पाता है? अपने स्विच या तो अपने गेटवे राउटर तक। समझ में आया? क्लियर? जब आपका राउटर आपके रिक्वेस्ट को आगे भेजेगा कि DNS कौन है, तो आपके राउटर को क्या पता होगा? फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक डायग्राम देखो, मैंने एक server बनाया हुआ है यहाँ पे जो कि है फॉर एग्जाम्पल सीखो लाइव डॉट कॉम। मैंने वहां पे गूगल लिखा है, यहाँ पे सीखो लाइव। अब इसका आईपी एड्रेस मैंने फॉर एग्जांपल दिया one seven two one six eight zero dot twenty. ऐसे ही हमारा server होगा।
तो जब आपने यहाँ किसी भी दूसरे लोकेशन से, मान लिया कि ये यूएसए में है, इंटरनेट से कनेक्टेड है, ये आपका इंडिया में, और यहाँ से आपने रिक्वेस्ट डाला और ब्राउजर पे, और यहाँ पे आपने टाइप किया H T T P colon slash slash और आपने यहाँ पे one seven two one six eight zero dot twenty access किया, तो आपको यहाँ पे सीखो लाइव डॉट कॉम एक्सेस हो गया, मिल गया। ये कैसे पॉसिबल हुआ? ये जो क्लाइंट है ये अपनी रिक्वेस्ट या तो यहाँ सेंड करेगा या तो यहाँ। बाकी इस राउटर को पता है कि इसको अगला टारगेट किसको भेजना है, क्योंकि हर एक राउटिंग टेबल में कुछ एंट्रीज होती हैं या अपने नेबर की डिटेल्स होती हैं, उसको चेक करने के लिए हमारा राउटर या नेबर डिटेल्स में ये पता करने के लिए होता है। तो इसको पता है कि इसका नेक्स्ट हॉप कौन है, आर टू है, जो कि आर टू ये है। कैसे पता चला और ये किस पोर्ट से कनेक्टेड है, सीरियल जीरो स्लैश जीरो से ये। अगर मैं इस राउटर पर आकर चेक करूं तो इसका नाम दिखाएगा, और इसका नाम क्या है अभी मैंने आपको दिखाया यहाँ पे, इसका नाम है आ, ये राउटर लिख कर आ रहा है, और इसने ढूंढा आर टू को, यानी इसका नाम क्या होगा, आर टू होगा। देखो यहाँ पे आर टू है ना, ये इसको ढूंढ लिया। अब अगर मैं सो स्पेस सीडीपी नेबर इससे पता करूं तो ये बताएगा राउटर के बारे में, यानी इस होस्ट के बारे में। ऐसे ही हमारे रियल टाइम नेटवर्किंग डिवाइसेस को एक दूसरे के बारे में पता होता है, तो ये अपनी डीएनएस की क्वेरी सेंड करेगा इसको कि भाई मुझे सीखो लाइव डॉट कॉम चाहिए या ये एड्रेस चाहिए, तो ये भेजेगा इसको, और इसको पता है इसके नेक्स्ट हॉप के बारे में, और यहाँ पे इसकी डिटेल्स होगी। ऐसे ही रियल टाइम इन्वायरमेंट में जब हम गूगल को सर्च करते हैं, हमारी क्वेरी जाती है हमारे नेटवर्क में, हमारे आईएसपी को। आईएसपी रिकर्सिव नेम server होता है। रिकर्सिव नेम server का एक स्पेशल वर्क होता है कि अगर इसके पास डीएनएस की डिटेल है तब तो ये तुरंत आपको आंसर कर देगा, लेकिन अगर हमारे आईएसपी के पास ऐसी क्वेरी आपने किया, ऐसे डोमेन के बारे में पूछा जिसके पास उसके पास एंट्री है ही नहीं, तो ये हमारा server क्या करेगा, आगे अथॉरिटेटिव नेम server, यानी कि जिस पर वो server चल रहा है उसको फाइंड करने की कोशिश करेगा। तो ऑल ओवर वर्ल्ड, पूरी दुनिया में सारे कंप्यूटर एक दूसरे से जिस पे इंटरनेट चलता है वो कनेक्ट होते हैं। ओके, तो हमारा गूगल server भी होगा कनेक्ट, तो गूगल server को हमारे इंटरनेट के माध्यम से पता कर लिया जाएगा, और फिर यहाँ पे जो हमारा इसका आईपी होगा, फॉर एग्जांपल अभी आपने देखा 142 करके कुछ आईपी था, 142 डॉट समथिंग मैंने दिखाया था, यहाँ पे PowerShell दिखाऊं, so this is the IP, ये आपको मिल गया था यहाँ पे, तो मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। ओके, ये आईपी आपको मिला, तो ये हमें as a DNS server response करेगा और इसको बोलेगा कि yes I have your answer, हमारे पास तुम्हारा आंसर है, और ये server इसको फिर वो डिस्प्ले कर देगा वो आंसर या उसकी क्वेरी का सोल्यूशन दे देगा, और ये अपने पास इस server से रिलेटेड डेटाबेस में, अपने डीएनएस डेटाबेस में इसकी इंफॉर्मेशन को स्टोर कर लेगा, ताकि नेक्स्ट टाइम कोई ऐसी क्वेरी आए तो हमें पता होना चाहिए कि हमें कैसे आंसर करना है। This is the process of working behind DNS server. And यहाँ पे मैंने लिखा है user access any internet website, जब भी कोई वेबसाइट एक्सेस करता है तो यूजर का जो DNS डेटा है वो अपने server के पास जाता है, यानी अपने आईएसपीज और इसके पास जाता है। उसका आईएसपी उसको ऑप्शन देता है, अगर उसके पास डेटा अवेलेबल है तो वो अप्लाई कर देगा, अदरवाइज अथॉरिटेटिव DNS server तक उसकी क्वेरी जाएगी और वहां से फिर उसका क्वेरी का सोल्यूशन या वेब पेज मिलेगा। ओके, ये सारी चीजें होती हैं। अगर इसके पास भी नहीं है, अगर आप कोई ऐसे डोमेन में चले जाते हो जहाँ पे आ, मतलब ऐसे आईएसपी के पास जहाँ पे है ही नहीं, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे अभी देखा एनएस लुकअप मैंने लिखा और गूगल डॉट कॉम लिखा तो कोई आंसर नहीं दिया, बिल्कुल ब्लैंक रखा। बट मैंने इसका डिफॉल्ट DNS सर्च कर डिफॉल्ट या पब्लिक DNS server सेट कर दिया तो इसने हमें इतनी सारी क्वेरी दे दिया। लेकिन उसी क्वेरी में मैंने जब www.google.com टाइप किया तो मुझे इतनी सारी क्वेरी दे रहा है। बट अगर मैं www dot यहाँ पे facebook.com और एंटर करता हूँ तो मुझे यहाँ पे फेसबुक की क्वेरी दे देता है, क्योंकि ये इंटरनेट पर अवेलेबल वेबसाइट्स हैं और इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल गई। This is the IP and name for Facebook server. अगर आप इसको कॉपी करके इसको पेस्ट करते हो तो डेफिनेटली फेसबुक का क्वेरी आपको यहाँ पे मिलेगा। Let me show you what is the IP detail, what is the details for this particular IP, CIDR value, and this is the Facebook organization's details. Okay, तो ये सब कुछ पॉसिबल होता है BF of DNS. Okay, so DNS का हायरार्की जो होता है, रूट लेवल DNS होता है जो कि google.com है ना, ये सब हो जाएगा, और उसके बाद में भी FQDN के बाद में भी डॉट लगा होता है। ये लाइव मैं अभी दिखाऊंगा। रूट लेवल DNS जो होता है वो जैसे सी गूगल डॉट कॉम डॉट है ना, ऐसे लिख कर आएगा।
हर सर हायरार्की के मतलब क्या?
हायरार्की मतलब लेबल है ना, कि किसी भी DNS के साथ क्या चलता है। तो यहाँ पे जैसे पूरा FQDN क्या होगा गूगल का, गूगल डॉट कॉम और रूट लेवल डोमेन होगा ये करके, यानी कि डॉट कॉम और ऐसे करके जो भी होगा हमारा रूट लेवल डोमेन होगा, डॉट कॉम के बाद जब डॉट लगा होगा। और जस्ट इसके नीचे जब हम लोग आते हैं तो हमारा आता है top level domain. Top level domain जैसे dot com, dot E D U, dot O R G, dot local etcetera. Okay, ये सारी चीजें आ जाती हैं। ओके, और इससे पहले जो हम लोग यूज करते हैं वो सेकेंड लेवल डोमेन होता है, जो इसमें पूरा FQDN ऐसे लिख कर आता है, लाइक गूगल डॉट कॉम। ओके, तो यहाँ पे गूगल डॉट कॉम हो गया। ओके, कॉमर्शियल पर्पस के लिए कॉम होता है, एजुकेशनल पर्पस के लिए EDU होता है, ऑर्गेनाइजेशनल पर्पस के लिए सब, ये सब एक रजिस्टर्ड मतलब कि टॉप लेवल डोमेन्स हैं। जब आप बाई करोगे, अगर आप चाहो तो डॉट कॉमर्शियल पर्पस के लिए कोई और डोमेन रजिस्टर करना डॉट कॉम के अलावा तो नहीं पॉसिबल है ना। आई कैन जो है ये सब चीजें कैसे आपको मैनेज करेगा।
तो ये सब आपको रजिस्टर कराना पड़ता है सारी चीजें। तो जो हमारा रूट लेवल डोमेन है आपके एफ क्यू डी एन के बाद भी डॉट लिख कर आता है। जो टॉप लेवल डोमेन है आपका dot com dot E D U S A आता है, जैसे मैंने बनाया सीखो लाइव डॉट कॉम, तो हमारा डॉट कॉम है टॉप लेवल डोमेन, ओके।
डॉट
और सीखो लाइव डॉट कॉम डॉट लिख कर आएगा तो वो हमारा रूट लेवल डोमेन है।
डॉट उसमें डॉट को डॉट इन आता है वो।
वो हमारा जैसे डॉट को डॉट इन आएगा तो वो डॉट इन एक रिप्रेजेंट करेगा हमारे कंपनीज के लिए, मतलब हमारी कंट्री के लिए, राइट। और कॉर्पोरेशन हो जाएगा, ये सब चीजें होती है। तो डिपेंड करता है कि किस तरीके का आप डोमेन रजिस्टर करते हैं, ओके। तो सब लेवल डोमेन्स हो जाएंगे। अगर आप मान लिया कि कोई भी डॉट कॉम या डॉट इन या डॉट ओ आर जी ऐसे से पहले अगर कोई डॉट दो बार लग के आ रहा है तो वो आपका, जैसे चाइल्ड डोमेन टाइप आपको नहीं पढ़ाया गया था किसी C D C dot Seekho live dot com ऐसे करके, तो वो आपका सब लेवल डोमेन में आ जाएगा। और एक आपके जो होस्ट पर आईपी होती है, जैसे यहाँ पे जो आईपी आप असाइन करके वर्क करते हो that is the host level domain, okay. या हमारे जो server पर आईपी पड़ी होती है जो हमारे server के लिए, वो सब वो हमारा एक होस्ट लेवल डोमेन हो जाता है। इसके लिए लैब हम लोग कॉन्फ़िगर कर सकते हैं सिंपल कि कैसे हमारा DNS server कॉन्फ़िगर होता है। तो सिंपल हमारा फॉरवर्ड लुकअप जोन कॉन्फ़िगर होता है। मैंने अभी यहाँ पे दिखाया कि हमारे पास एक server है जिसपे फॉरवर्ड लुकअप जोन कॉन्फ़िगर है, और फॉरवर्ड लुकअप जोन का काम होता है नेम टू आईपी फाइंड करना। जैसे मैं यहाँ पे नेम टाइप करूँ अपने server का तो मुझे आईपी मिल जानी चाहिए, ये आप देखो मिल गया। बट अगर मैं यहाँ पे रिवर्स लुकअप जोन देखूँ तो बिल्कुल ब्लैंक है। रिवर्स लुकअप जोन का काम होता है आईपी टू नेम को फाइंड करना। तो मैं यहाँ पे आईपी को सर्च करूँ तो नेम नहीं मिलेगा क्योंकि अभी कॉन्फ़िगर ही नहीं है। तो सिंपल यहाँ पे राइट क्लिक करके न्यू जोन में आते हो, नेक्स्ट करते हो और प्राइमरी जोन कॉन्फ़िगर करो। Primary zone is the copy of your server, है ना, डायरेक्टली कॉपी होता है आपके server का। सेकेंडरी जोन जो होता है ये आपके प्राइमरी जोन का कॉपी होता है, है ना, जो कि अनदर server पर आप इसको रन करते हो। तो सबसे पहले सेकेंडरी जोन और ये सब चीजों को अगर ट्रांसफर करना है, जोन ट्रांसफर भी होता है कि अपने क्वेरीज को किसी दूसरे डोमेन पर भी ट्रांसफर कर दो, ताकि अगर आ, हमारे server पर क्वेरी आ रही है कोई और वो हमारे server पे लैंड हुई और उसका आंसर नहीं है हमारे server के पास, तो एक फॉरवर्डिंग लग जाने से डीएनएस फॉरवर्डिंग हमारी वो क्वेरी चली जाएगी सामने वाले server के पास डीएनएस फॉरवर्डिंग में। तो वो बोलेगा कि क्या तुम्हें इसके बारे में पता है, ये क्वेरी आई है। तो अगर फॉरवर्डर डीएनएस के पास हमारी क्वेरी का सोल्यूशन होगा तो वो प्रोवाइड कर देगा, एंड अगर उसके पास भी नहीं है तो वो प्रोवाइड नहीं करेगा। बाय डिफॉल्ट जो भी हमारा DNS और ये सब डिटेल्स होती है, इन सब के पास एक फॉरवर्डर डिफॉल्ट क्रिएट होता है और रहता है। अभी मैं दिखाता हूँ। तो पहले यहाँ पे प्राइमरी जोन बनेगा। प्राइमरी जोन का अगर एक कॉपी बनाना है तो आप स्टैंडर्ड जोन पे बनाएंगे। एंड स्टब जोन होता है ओनली नेम server और स्टार्टअप अथॉरिटी और ए रिकॉर्ड के लिए होता है। ए रिकॉर्ड होता है होस्ट रिकॉर्ड, एसओए मतलब होता है start of authority record, name server होता है जैसा कि मैंने अभी एक नेम server सेट करके दिया था कि हमारा किस नेम server से वो क्वेरी सॉल्व हो रहा है। तो मैंने यहाँ पे एक server सेट किया था, server स्पेस यहाँ पे अगर देखो तो server स्पेस जो भी है, तो इससे आप क्वेरी करेंगे तो ये अपने ही बारे में बस बताएगा नेम server, अगर उसके पास कोई फॉरवर्डर और ऐसा नहीं है तो ओके। बट पब्लिक डोमेन में सभी को एक दूसरे के बारे में पता होना चाहिए, नहीं तो फिर प्रॉब्लम होगी। अगर किसी भी, मान लिया मेरी वेबसाइट है सीखो लाइव डॉट कॉम, और अगर सीखो लाइव डॉट कॉम का आप क्वेरी जनरेट करते हो और मैंने उसका DNS पब्लिक और ये सब चीजें नहीं करा हुआ है, तो क्या पॉसिबल है इसके बारे में पता कर पाना? देखो यहाँ पे एक कुछ है, अच्छा मैंने मेन मशीन पे कर दिया, तो ये मैं अपने वेबसाइट वाला अगर कंटेंट यहाँ पे दिखाऊं W W W dot Seekho live dot com, तो थोड़ा सा अगर रिस्ट्रिक्शंस और ये सब नहीं है तो आपको डिटेल्स मिलेगी, अगर है तो डिटेल्स नहीं मिलेगी। देखो यहाँ पे दिखा रहा है one zero three two two eight one two one one two, और ये अगर इसके बारे में आप क्वेरी करते हो तो आपको मिलेगा आपके इस पर्टिकुलर DNS की डिटेल्स। देखो यहाँ पे रजिस्टर है, इस क्लास में रजिस्टर है, और किसके नाम से रजिस्टर है, कहाँ पे रजिस्टर है, सब यहाँ पे दिखाई दे देगा। I can इसका एलोकेट कर रहा है, I can होगा यहाँ पे डिटेल्स I can के बारे में, आईना एरिन I can, यही सब होते हैं इनके रजिस्ट्रार। ओके, तो ये सारी चीजें हैं। रजिस्टर कब हुआ था, इस डेट में, एंड इसका लास्ट अपडेट बहुत पुराना, ये सब कुछ ऐसे दिखा रहा है। तो सिंपल मेरे कहने का मतलब ये कुछ डिटेल्स है एंड जहां से आप कुछ डेटा फाइंड कर पा रहे हो। ओके, दूसरी चीज, अगर DNS server हम अपने server पे सेट कर रहे हैं तो हमारा फॉरवर्ड लुकअप जोन काम कर रहा है, रिवर्स में हम प्राइमरी जोन अगर क्रिएट कर देते हैं, रिवर्स लुकअप जोन सेलेक्ट करो नेक्स्ट, और अपना आईपी यहाँ पे नेटवर्क का टाइप कर दो। लास्ट आईपी होस्ट का होता है तो पहले की तीन ब्लॉक की आईपी नेटवर्क आईडी होती है। ऐड करके यहाँ आपका रिवर्स होना स्टार्ट हो गया, और यहाँ पे do not allow dynamic update, और एक दिया हुआ allow both secure and insecure update, non secure update, और यहाँ पे अलाउ ओनली डायनेमिक अपडेट। तो ये हमारे DNS लेवल के लिए है, एक्टिव डायरेक्टरी इंटीग्रिटी जोन्स के लिए, बट यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है। अगर आप नॉन सिक्योर और सिक्योर अपडेट कर देते हैं तो dynamic update of resource record are accepted from any client, कोई भी क्लाइंट से वो जो भी रिकॉर्ड है वो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। This option is significant security vulnerability because update can be accepted from untrusted source. अगर कोई भी है ना, कोई भी क्लाइंट हमारे DNS के इस रिक्वेस्ट को वो एक्सेप्ट करता है या क्वेरी करता है तो इसका रिसोर्स रिकॉर्ड वहां पे दिखेगा या अपडेट कर देगा। बट अगर आप चाहते हो कि सिर्फ और सिर्फ सिक्योर अपडेट हो तो आप यहाँ पे do not allow dynamic update कर दो। ओके, तो दोनों में से कोई भी कर दो। अगर आप पब्लिकली डोमेन लेकर जा रहे हैं तो डेफिनेटली ये लेकर करना सही है, नहीं तो बाय डिफॉल्ट जो है वैसे ही रहने दो एंड नेक्स्ट कर दो। ओके, तो नेक्स्ट करके एंड then finish कर दो। आपका एक प्राइमरी जोन यहाँ, सॉरी रिवर्स लुकअप जोन बन गया। बट यहाँ पे एक नेम server और एस ओ ए होता है। मैंने बता रखा है कि आपका जो, देखो यहाँ पे आपका जो सॉरी प्राइमरी एंड स्टब में यहाँ पे जब बना रहा था तभी आया था, राइट क्लिक करके न्यू जोन, एसओए और ये सब चीजें आपकी स्टब जोन के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड रखे जाते हैं। ओके, तो बाय डिफॉल्ट ये आपका बन जाता है एसओए और NS record. Okay, D C zero one dot Seekho live dot com, D C zero one dot Seekho live dot com, host master, ये ऑटोमेटिक बन के आ जाएगा। इधर भी अगर आप आओगे तो एस ओ ए एन एस दिखाएगा। ओके, नेम server और ये दिखाएगा, ये वर्क करना चाहिए। तो अब अगर मैं यहाँ पे name to IP and IP to name दोनों से सर्च करूंगा तो मुझे दिखाएगा टेन जीरो जीरो हंड्रेड। कह रहा कि अभी तो हमारा कोई क्वेरी नहीं है ऐसा, तो अभी हमें DNS को बताना पड़ेगा कि तुम्हें किस रिकॉर्ड को दिखाना है। तो आप अपने इस डोमेन में आके, जैसे कि हमारा ये रिकॉर्ड है यहाँ पे आप देख सकते हो होस्ट ए, ए मतलब होता है आईपी वर्जन 4 रिकॉर्ड। तो यहाँ पे है, इस पे राइट क्लिक करो इसकी प्रॉपर्टी और इसको अपडेट इन पीटीआर करके अप्लाई ओके कर दो और इधर आकर एक बार रिफ्रेश करो तो आपका यहाँ पे एक रिकॉर्ड आ गया। इसको मैनुअली भी कर सकते हो, अगर यहाँ पे टाइम लग रहा है तो आप यहाँ पे पीटीआर करो, ब्राउज कर लो और डी सी जीरो वन पे आप अपना सीखो लाइव डॉट कॉम एक्सपेंड करके अपना डी सी जीरो वन को यहाँ से ऐड करके ओके कर सकते हो। अब ऑलरेडी यहाँ पे एग्जिस्ट है तो यहाँ पे ये करेगा नहीं। ओके, 100 का ये हो गया। अभी ट्राई करो सेम क्वेरी, अब देखो यहाँ पे आपको डी सी जीरो वन की क्वेरी मिल गया, यानी कि हमने DNS की क्वेरी फिक्स कर दिया, हमारा IP to name, name to IP अब वर्क करेगा। बट अब हम यहाँ पे एक इसका एडिशनल डोमेन कंट्रोलर बना लेते हैं, थोड़ा सा इन्वायरमेंट को और एक्सपेंड करते हैं। ओके, तो एक्टिव डायरेक्टरी डोमेन सर्विसेज को ऐड कर लेते हैं, रीस्टार्ट, यस, इंस्टॉल।
जब तक इधर बन रहा है एक छोटा सा और यहाँ पे आप क्वेरी देख सकते हो। क्वेरी करने के बहुत सारे मतलब कि डिटेल्स हैं, लाइक आप N S lookup space enter करो, यहाँ पे हो गया। इसको एक बार रनिंग कर देते हैं फिर आगे काम करते हैं। हाँ, तो मुझे टॉप लेवल का वो सेलेक्ट करना है और यहाँ पे मुझे सर्च करना है अपने टॉप लेवल डोमेन को और इसका ऑथेंटिकेट करा देना है। सर्च हो गया, ओके एंड then next. यहाँ पे अपना साइट सेलेक्ट कर लो एंड यहाँ पे अपना पासवर्ड दे दो आप डीएसआरएम का एंड इसको नेक्स्ट करो। अपना डोमेन कंट्रोलर सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर दो आप, local database next, okay done, install कर दो। एक हमारा ये बन जाएगा, अभी थोड़ा वेट करते हैं। फिर मैं यहाँ पे क्वेरी दिखा रहा था कि मैंने एनएस लुकअप किया और मैं यहाँ पे अगर server लिखता हूँ और eight dot eight dot eight dot eight और मैंने यहाँ पे रिक्वेस्ट भी कर रखा है किसको, गूगल डॉट कॉम को मैंने यहाँ पे पिंग कर रखा है यार एक सेशन एस्टेब्लिश कर रखा है। ओके, दूसरी चीज यहाँ पे एट डॉट एट डॉट एट करके जैसे ही मैंने एंटर किया, अब मुझे यहाँ पे एड्रेस, ठीक है, डिफॉल्ट server eight dot eight dot eight हो गया। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेट स्पेस, अब यहाँ पे टाइप्स, और टाइप्स में नेम server रिकॉर्ड ढूंढ रहा हूँ, एंटर कर दिया और मैंने यहाँ पे टाइप किया गूगल डॉट कॉम।
एंटर। तो हमें गूगल के सारे नेम server बता दिया कि गूगल के इतने सारे नेम server चल रहे हैं। ओके, अब इतने सारे DNS server हैं। अब गूगल डॉट कॉम की ये जो नेम server हैं, आप इनमें से किसी भी नेम server का डिटेल्स निकाल सकते हैं। जैसे ये वाला अगर है, अब इसको हुइज की क्वेरी में रख के आप देखोगे अगर, तो क्या मिलेगा, DNS रिकॉर्ड देख रहे हो, N S one dot Google dot com, S O A, time to live, और इस server का जो मशीन नेम है ये पूरी डिटेल्स। ओके, देख रहे हो आप, तो ये पूरा मशीन नेम और ये डिटेल्स यहाँ पे आ गया। इतना बड़ा नेम है यहाँ पे, तो नेम server देखो इतना बड़ा N S one dot Google dot com D N S hyphen domain at the rate Google dot com, this is the mail server record. तो अगर मुझे मेल server रिकॉर्ड भी पता करना है या जो कुछ भी है तो हम यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। आ, मेल server रिकॉर्ड की क्वेरी करने के लिए आपके पास एन एस लुकअप टूल जो होता है वो क्या करता है, आपको यहाँ पे, आ, सेट टाइप्स, और अब यहाँ पे आपको एम एक्स जो होता है मेल server रिकॉर्ड होता है, तो इसके जितने भी मेल server होंगे, अब देखो यहाँ पे ये मेल server है, मेल एक्सचेंजर, तो यहाँ पे A L T four dot A S P M X dot one dot Google dot com ऐसे करके दिखा रहा है। So these are the mail server records. Okay, तो जो भी मेल server होते हैं, मैंने आपको एम एक्स रिकॉर्ड बताया था ना, या डिस्ट्रीब्यूशन server जो होते हैं या जो भी यूजर्स बनते हैं उनका, तो इतने सारे मेल server ये लीड कर रहा है। आप किसी भी server पे आप रीच कर सकते हैं इसके पर्टिकुलर डिटेल से, सारे गूगल के ही हैं यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे क्वेरी कर दूं कि मुझे फेसबुक डॉट कॉम के बारे में बताओ, तो क्या इसको पता है? क्योंकि मैं किसके साथ ऐड हो गया हूँ, मतलब गूगल के साथ, तो गूगल के उसमें तो फेसबुक का नहीं होगा ना, देख सकते हो आप ये सारी चीजें। तो एग्जैक्टली हमारा एक अथॉरिटेटिव आंसर यहाँ पे मिल रहा है, सिर्फ और सिर्फ अथॉरिटेटिव आंसर मतलब हमारे डोमेन इंटरनल इन्वायरमेंट की डिटेल्स को यहाँ पे डिस्प्ले कर रहा है ये। अगर मैं यहाँ पे गूगल डॉट कॉम के अलावा यूट्यूब डॉट कॉम को सर्च करूं तो भी नहीं ये बताएगा, राइट, क्योंकि मैंने यहाँ पे गूगल डॉट कॉम सेट करके रखा हुआ है। तो ये सारी चीजें होती हैं क्वेरीज के लिए। हमारा यहाँ पे ये बन गया, इसको लॉगिन कर लेते हैं। ये एडिशनल डोमेन नहीं बना क्या, ऐसा क्यों? ये हमारा एडीडीएस एडीसी बना नहीं था, पता नहीं क्यों। ठीक है, फिर से मैंने बना दिया, उसकी जरूरत नहीं है। चलो इधर ही सारा रिकॉर्ड है, देखते हैं आगे। जैसे मैंने यहाँ पे एक रिकॉर्ड बनाया, ये देखो। अब मैंने अभी जो रिकॉर्ड पूछा था, एक मिनट, मैंने यहाँ पे लिखा एनएस लुकअप, एंटर कर दिया, ओके। और फिर मैंने यहाँ पे लिखा server और मैंने एट लोकल हमने एक डिफॉल्ट DNS सेट कर दिया, ओके। उसके बाद मैंने इसको सेट किया और इसके नेम server के बारे में मैंने पूछा टाइप, टाइप्स नेम server, और मैंने यहाँ पे टाइप किया कि तुम इसके बारे में मुझे कुछ बताओ। तो इसने इतना सारा रिकॉर्ड निकाल के दिया। एग्जैक्टली हमारा जो पिंग जाता है ना गूगल डॉट कॉम पर, तो ये गूगल डॉट कॉम हम सर्च करते हैं, लेकिन वो हमारे server पर जाता है। किस server पर? या तो इस server पर, या तो इस server पर, या तो इस पर, या तो इस पर, जो इजली हमारे क्वेरी का सोल्यूशन दे दे। समझ गया? अगर हम यहाँ पे क्वेरी कर लेते हैं for example Facebook dot com enter, तो ये देखो फेसबुक का रिकॉर्ड दिखा दिया, A dot N S dot Facebook dot com. हम लोग क्वेरी इस पे करते हैं, लेकिन ये इन सब में से सारे server हमारे क्वेरी को सोल्यूशन या प्रोवाइड करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, राइट? क्लियर है? तो जो भी हम यहाँ पे क्वेरी करेंगे अपने DNS पर, तो ये सीखो लाइव डॉट कॉम या D C zero one dot Seekho live dot com, इस पे ट्रैफिक लैंड होता है। हम लोग किस पर, एफ क्यू डी एन पर वो करते हैं, जो कि हमारा होता है सीखो लाइव डॉट कॉम या आईपी एड्रेस। अभी देखो यहाँ पे इस रिकॉर्ड पर अगर मैं प्रॉपर्टी चेक करके दिखाऊं तो बाय डिफॉल्ट दिखा रहा है ना किस आईपी पर हमारा क्या रिकॉर्ड चल रहा है, ये सारी डिटेल्स। ऐसे ही अगर हम लोग यहाँ पे इस जोन पे अगर क्वेरी करते हैं तो जनरल की क्वेरी अगर आप देखोगे तो बाय डिफॉल्ट ये है, एंड वेट जो भी हमारा name server start of authority change नहीं करना है, ओके। यहाँ पे तो ये डेटा है, यहाँ पे देखते हैं, ओके। अभी मैं कुछ और डेटा दिखाता हूँ, वेट। तो जैसे मैंने यहाँ पे रिवर्स एंड फॉरवर्ड दोनों, मतलब forward lookup zone, reverse lookup zone configure कर दिया। ये सिंपल आपने रिकॉर्ड ही मेंटेन किया और जो भी क्लाइंट की अभी क्वेरी आने वाली है हमारे server पर ये मेंटेन होगी। अच्छा, एक चीज अगर मैं यहाँ पे आपको डिस्प्ले कराऊं, लाइक मैं यहाँ पे ए रिकॉर्ड के बारे में, तो ए रिकॉर्ड जो होता है ये किसी भी होस्ट रिकॉर्ड को दिखाता है। अभी मैंने अपने कंप्यूटर पर एक आईपी ऐड किया था जो कि था विंडोज सेवन का कंप्यूटर, जिसका आईपी 200 था, उसका भी रिकॉर्ड यहाँ पे मेंटेन है। तो जो ए रिकॉर्ड होता है कंटेन्स योर पीटीआर या पॉइंटर रिकॉर्ड या होस्ट रिकॉर्ड। ओके, आप अगर मान लिया यहाँ पे चेक करते हो तो यहाँ पे तो जो डिफॉल्ट सॉरी जो रिकॉर्ड होगा वो ऑटोमेटिक हमारे फॉरवर्ड लुकअप जोन का रिकॉर्ड होगा, पीटीआर होगा, तो यहाँ पे मेंटेन होता रहेगा। आप यहाँ पे अगर देखोगे राइट क्लिक करके, अब यहाँ पे न्यू होस्ट ऐड करने के लिए आ रहा है। न्यू होस्ट अगर मान लिया कि कोई और होस्ट आपने अपने नेटवर्क में ऐड किया है, कोई एफ क्यू डी एन ऐड किया, तो उसका भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मेरा एक और यहाँ पे server चल रहा है, ये अभी बना कि नहीं, ये बन नहीं रहा है क्योंकि शायद कुछ स्नैपशॉट या वो रिस्टोर कर दे रहा है बार बार।
एक्सपायर हो गया इसके लिए तो नहीं ना
हाँ, ये एक्सपायर नहीं बल्कि यहाँ पे ना वीएमवेयर की सेटिंग में वो लगा रखा होगा ना ऑटोमेटिक, वो तो बनने नहीं, कौन अब इस पे टाइम वेस्ट कर।
लाइसेंस?
हमने सोचा थोड़ा और रिकॉर्ड एक्सपेंड करके दिखाएंगे, बट कोई जरूरत नहीं, एक ही पे हो जाएगा। जोन ट्रांसफर होगा तो मैं आपको ऑप्शन इसी से दिखा दूंगा, आप दूसरे वाले पर सेम मेंटेन कर देना। जैसे यहाँ पे कोई होस्ट रिकॉर्ड आया और आप उसको ऐड करना चाहते हो, फॉर एग्जाम्पल अभी वो वाला server होता तो मैं उसको यहाँ पे 50 वाले को, उसका 50 दिया था ना मैंने, तो उसको मैं यहाँ पे ऐड कर देता और उसका जो भी नाम यहाँ पे ऐड करना चाहता कर देता, नहीं तो सीखो लाइव डॉट कॉम के साथ हो जाता। नाउ मैंने एक ऑप्शन दिखाया था कि जब भी हमारे रिकॉर्ड में, आप देखो यहाँ पे, जब भी हमारे रिकॉर्ड में आ, ये रूट लेवल डोमेन में डॉट कॉम के बाद भी डॉट लगा होता है, तो हमारा रूट डोमेन कौन है हमारे सीखो लाइव डॉट कॉम के लिए, अभी यही server है ना, तो देखो यहाँ पे डॉट लगा है ना बाद में भी, this is the root level domain. Okay, देख रहे हो आप यहाँ पे डॉट लास्ट में भी है। तो ऐसा अगर कहीं पे आए तो ये समझो कि आपका रूट है, यही तो हमारा रूट है। ओके, तो और दूसरी चीज, हमारे DNS के पास ए रिकॉर्ड होता है। अगर मैं ए रिकॉर्ड ऐड करना चाहूं तो यहाँ से ए रिकॉर्ड ऐड करना बता दिया। मल्टीपल्स ऑफ ए रिकॉर्ड अगर आपके नेटवर्क में है तो उनको ऐड करके पीटीआर में अपडेट करा सकते हैं अगर चाहें तो, है ना, क्योंकि जो भी आप ए रिकॉर्ड ऐड करते हो ऑटोमेटिक बोलता है कि create associated pointer record in reverse lookup zone,
Sir sir a record means क्या था?
मतलब होस्ट रिकॉर्ड। ए मतलब होता है होस्ट रिकॉर्ड। यहाँ पे देखो अभी मैंने एक होस्ट ऐड किया था विंडोज 7 का ना, तो ये देखो आपका ऐड है विद आईपी एड्रेस। ए मतलब आईपी वर्जन 4 होता है, और कहीं पर अगर 3 और 4 टाइम ए होता है उसका मतलब आईपीवी सिक्स के साथ वो ऐड है, है ना। तो ये इसके अलावा यहाँ पे हमारा जो server है इसकी साइट्स देख सकते हो किस साइट पर ये लॉगिन है, ओके। एंड इसके अंदर भी बहुत सारी प्रोटोकॉल्स होती है। कर्बरोज ग्लोबल कैटलॉग आपको पढ़ाया ही पढ़ाया है, इसी के भी पर ये काम करता है। कर्बरोज और एलडैप क्या है आपको भी बताया जाएगा। टीसीपी यूडीपी इसकी प्रोटोकॉल्स होती हैं जिनके थ्रू हमारा डेटा एक्सचेंज होता है, इंफॉर्मेशन सेंड और रिसीव होती है, सबको पता है टीसीपी यूडीपी का वर्क। एंड उसके बाद हमारे यहाँ पे जोन्स दिखा रहे हैं, टीसीपी जोन्स एंड ये सब चीजें। तो इसको एज इट इज ये सारा रिकॉर्ड हमारा मेंटेन रहता है, कुछ नहीं करना है। अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूं, C name, new alias name होता है या कोनानिकल नेम इसको बोलते हैं। This is only to display the name, just for remember. जैसे कि मैंने अभी दिखाया बड़ा सा एक डोमेन लिख कर आ रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट एन एस ये वो बहुत सारी चीजें, तो नॉट पॉसिबल टू लर्न। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, use parent domain if blank. तो मैं यहाँ पे एक डोमेन नेम टाइप कर रहा हूँ, लाइक uh, क्या कर दूं, डीसी या एक डीसीसी डॉट, मतलब डीसीसी कर दिया, एक एलियाज नेम मैं दे रहा हूँ और हमारा एलियाज नेम हो जाएगा हमारे रूट लेवल डोमेन के साथ कनेक्ट हो जाएगा। तो टॉप लेवल डोमेन यहाँ तक हमारा हुआ डॉट कॉम तक, ओके। ये हमारा टॉप लेवल डोमेन है, ये हमारा लो लेवल डोमेन है और ये हमारा रूट, ये हमारा आ जाएगा इधर, इधर का area top level, sub level, low level and हमारा रूट लेवल। तो ये एक साथ ऐड होकर काम करेंगे। और यहाँ पे आप किसको इसमें ऐड करना चाहते हो सारे रिकॉर्ड को आप यहाँ से मेंटेन कर लो। एंड सी किसके साथ, मैं डीसी जीरो वन के साथ इसको रखना चाहता हूँ। Allow any authenticated user to update all DNS record with the same name. The setting apply only to DNS record for a new name. तो ठीक है, इसको ओके करेंगे ताकि सभी DNS रिकॉर्ड में ये अपडेट ले और वर्क करे। यहाँ पे DCC करके मैंने ऐड किया हुआ है और DC01 का ये रिकॉर्ड है। इस पे राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टी चेक करो एंड यहाँ पे DCC को कॉपी करो और अगेन आप अपने रिकॉर्ड में आओ, NS lookup space एंड यहाँ पे पेस्ट करके एंटर करो, आपको वो रिकॉर्ड दिखाएगा। DCC एक एलियास रिकॉर्ड है, see this is the aliases, okay. तो इजिली जैसे कि हमारे मेन server, जैसे एक डोमेन के अंदर एक वेबसाइट को या मल्टीपल वेबसाइट्स चलती है ना, मान लिया कि हमारे पे एक सीखो लाइव डॉट कॉम चल रहा है, ओके, हमने एक दूसरी वेबसाइट उसमें होस्ट कर रखा है जो कि है D C C dot Seekho live dot com. तो एटलीस्ट वो सारे एलियास को हमारे server को पिंग कराना है ना, तो अब तो ये पिंग कर, कर लिया ना, सिर्फ एलियास ऐड कर देने से। मल्टीपल साइट होस्ट करने का जहाँ पे वर्क होगा इसको कर सकते हो। You can ping this particular site, see पिंग कर सकते हो आप, ये रिप्लाई करेगा, आपके डोमेन को रिस्पॉन्स भी करेगा, डोमेन यूजर को रिस्पॉन्स करेगा। Okay, so this is the canonical name और एलियास नेम। ओके, ये आप मेंटेन कर सकते हो। कोई भी एक और कोई साइट या कोई मेंबर server चल रहा है जिसपे कुछ होस्ट किया आपने, कुछ चलाना है और उसको अपने रिकॉर्ड में ऐड करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो। एनएस लुकअप इस पे सेंटर करो एंड अब यहाँ पे आपका dns कौन हो गया, आपका server हो गया कौन, 10.0.0.100, एंटर। अब यहाँ पे डिफॉल्ट server DC01 देखो आ गया ना, सेट टाइप, और यहाँ पे आपने ऐड किया एनएस नेम server, और आपने यहाँ पे सर्च किया सीखो लाइव डॉट कॉम, एंटर। इसमें जो भी नेम server है देखो यहाँ पे दिखा दिया, इंटरनेट एड्रेस इसका ये है रीच करने के लिए। क्लियर, समझ गए? तो आप अपने server पर भी ये क्वेरी कर पा, क्वेरी लगा रहे हो और कर पा रहे हो। एंड दूसरी चीज यहाँ पे मैं काम करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, एमएक्स रिकॉर्ड के लिए होता है, मेल server के लिए रिकॉर्ड। तो हम लोग यहाँ पे मेल server का अगर कोई server चल रहा है तो उसका रिकॉर्ड डालेंगे, बट हमारे पास मेल server वगैरह कुछ डेटा नहीं है। ये सारी चीजें होती हैं। न्यू डोमेन ऐड करने के लिए है, उसका नेम डाल, डाल के इस रिकॉर्ड में सेव कर सकते हो, ताकि अगर हमारे dns के पास उस डोमेन से रिलेटेड कोई क्वेरी आती है तो हमारा dns उसको आंसर कर सके। dns मतलब ही होता है कि जो भी क्वेरी आपके डोमेन पर लैंड हो with the help of your DNS server, उसका आंसर वो अपने क्लाइंट तक पहुंचाने में उस हेल्प करे, है ना। तो ये सारे रिकॉर्ड होते हैं। एंड अगर आपको एक बैकअप रिकॉर्ड बनाना है, जैसे कि प्राइमरी जोन का एक सेकेंडरी जोन, तो एक मेंबर server का होना जरूरी है, तभी आप इसका एक कॉपी server बना सकते हैं, ताकि अगर यहाँ से रिकॉर्ड जो भी मेंटेन हो रहा है वो दूसरे server पर भी जा सके। तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, राइट क्लिक करो। जैसे मैं यहाँ पे बनाता हूँ फॉरवर्ड लुकअप जोन पे न्यू जोन, और मैं यहाँ पे एक और प्राइमरी जोन ऐड करना चाहूँ या बनाना चाहूँ, तो मैं सेम नाम से नहीं बना सकता कि ठीक है सीखो लाइव डॉट कॉम जो बना हुआ है ऐसे मैं कर दूं। मैं यहाँ पे बना सकता हूँ लाइक Mcsa डॉट लोकल ऐसे करके, और नेक्स्ट किया, ऑटोमेटिक अपडेट जो भी है लगा दो बाय डिफॉल्ट एंड फिनिश कर दो। एक अपडेट मैंने Mcsa dot local का कर दिया। अब इसके अंदर अगर कोई रिकॉर्ड ऐड करना है, कोई पीटीआर ऐड करना है, कोई आ, ऐसा कुछ है ऐड करना है, सीनेम ऐड करना है, तो इसके अंदर भी ऐड कर सकते हो। ये भी हमारे इसी के साथ इंटीग्रेट होकर वर्क करेगा। आप ए रिकॉर्ड ऐड करना चाहते हो ऐड कर दो, नहीं करना है यहाँ पे आईपी एड्रेस दो ten dot zero dot zero dot hundred. हमने F Q D N M C S A dot local और उसका आईपी एड्रेस सॉरी हंड्रेड तो ऑलरेडी चल रहा है, मैंने सिक्सटी कर दिया, पॉइंटर रिकॉर्ड अपडेट भी कर दिया क्योंकि ऑलरेडी हमारा पॉइंटर रिकॉर्ड बना हुआ है, तो उधर भी ये अपडेट चला जाए। ओके, तो आपने ऐड किया एंड देन ओके कर दिया। अब देखो यहाँ पे भी एक एक रिकॉर्ड आ गया M C S A dot local. कोई क्वेरी अगर यहाँ पे आती है सीखो लाइव डॉट कॉम पे तो देखो डी सी जीरो वन है and M C S A dot local, तो एंटर करो, इसके बारे में भी ये डिटेल्स वही बता रहा है, है ना।
रहा हूँ अभी अभी नहीं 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 कर रहा हूँ कर रहा हूँ अभी चालू किया था जस्ट अभी।
म्यूट कर लो,
कर रहा हूँ अभी तक नहीं किया था अभी चालू कर रहा हूँ अभी।
ठीक है। तो क्वेरी हमारा यहाँ पे रिस्पॉन्स कर रहा है। दूसरी तरफ आते हैं और यहाँ पे रीलोड कर लेते हैं एंड थोड़ा सा वेट करते हैं। देखो आ गया सिक्सटी का record, M C S A dot local and dot root का यहाँ पे रूट लेबल डोमेन। ओके, आप चेक कर सकते हो यहाँ पे ये है इसका पीटीआर पॉइंटर रिकॉर्ड। एंड दूसरी चीज, अगर यहाँ पे राइट क्लिक करके फॉर रिवर्स लुकअप जोन पे न्यू जोन एंड एक सेकेंडरी जोन आप बनाना चाहते हो तो create a copy of a zone, किसी भी कॉपी जोन का कॉपी बनाने के लिए होता है that exist on another server, but ये दूसरे server पर होगा, तो ये इसीलिए मैं एडीसी बना रहा था। तो आप उस वाले server पर अगर जाते तो ये सेकेंडरी रिकॉर्ड बनाते और अपने इस पर्टिकुलर प्राइमरी जोन का वहां पे कॉपी क्रिएट कर लेते। नेक्स्ट करना था, नेक्स्ट करना था, अपना नेटवर्क डिटेल देना था, नेक्स्ट करना था और यहाँ से वेरीफाई करा लेना था। लेकिन अगर ये वेरीफाई कराओगे आप जैसे टेन जीरो जीरो डॉट हंड्रेड, क्योंकि यही ना है हमारा प्राइमरी टेन जीरो जीरो हंड्रेड पर पीटीआर, तो अगर आप यहाँ पे ओके करोगे वेरीफाई तो कर लेगा डीसी जीरो वन को, बट नेक्स्ट करके यहाँ पे ये बोलेगा ऑलरेडी एग्जिस्ट, और दूसरी तरफ अगर हम लोग करते यही तो ओके हो जाता, राइट। ये भी आप कर सकते हैं। एंड अगर आपने यहाँ पे आईपी चेंज किया, लाइक मैंने 50 कर दिया, ओके, तो ये वेरीफाई नहीं करेगा। मैंने यहाँ पे 50 की जगह पे डिलीट किया और इसकी आईपी कर दिया टेन जीरो जीरो डॉट सिक्सटी, जो कि ऊपर मैंने एक रिकॉर्ड बनाया था, तो ये उसको भी वेरीफाई देख लेते हैं करता है कि नहीं, नहीं करेगा। ओके, ऐसे करके मल्टीपल्स ऑफ रिकॉर्ड आप क्रिएट कर सकते हो, एलियास क्रिएट कर सकते हो और ये सब चीजें कर सकते हो एंड मेंटेन कर सकते हो। इसके अंदर अभी हमारा एलडैप आता है, कॉर्बरोज आता है, इसकी सारी प्रोटोकॉल्स के बारे में बताना है।